नमस्कार जोहार दूर दर्शिन जार्खिन में आप सभी दर्शकों का स्वागत है मैं हूँ अकांक्षा चौधरी और आप देख रहे हैं रोजगार समचार जैसा कि इस कारेक्रम का नाम है वैसा ही हमारा उद्देश भी है कि हम आप सभी दर्शकों को रोजगार से संबंदित कुछ जानकारिया दे जो केंद्र और राजसरकार द्वारा आमंतृत की जाती है तो इसी के साथ आईए जानते है आज की कुछ विग्यपतियों के बारे में आज की पहली विग्यपति है 36 गर पुलिस विभाग से यहां कॉनस्टेवल जीडी ड्राइवर ट्रेट की पदों की भरतियों के लिए ओनलाइन आवेदन आमंतृत किया गया है जिसमें कुल 5,900 सरसथ भरतिया जारी की गई है इन पदों के लिए साक्षनिक योग्यता कि अगर बात करें तो दसवी पास अभियरति आवेदन कर सकते हैं वहीं आवेदन के लिए आयू सीमा नियुनतम 18 वर्स और अधिकतम 28 वर्स तैकी गई है अभियरतियों का चेन, PET, PST, Trade Test और लिखित परिक्षा के अधार पर किया जाएगा जहां चेनी तभियरतियों का वेतर मान 19,500 रुपे से 62,000 रुपे निधारित होगा आवेदक 30 नमबर 2023 तक आवेदन कर सकते हैं अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इसकी ऑफिसल वेवसाइट cgpolice.gov.an पर विजिट कर सकते हैं आज की दूसरी विज्यपती है एम्स बिलासपूर से यहां faculty group A के कई पद जैसे प्रोफेसर, additional professor, associate professor, assistant professor की भरतियों के लिए online वा offline दोनों माध्यम से आवेदन आमंत्रित किया गया है जिसमें कुल 81 भरतिया निकाली गई है बात करें आवेदन के लिए साक्षनिक योगता के बारे में तो ये पद अनुसार विभिन है वहीं आवेदन की आयू सीमा अधिक्तम 50 वा 58 वर्स तय है चैन personal interview के अधार पर किया जाएगा जहां चैनी तभिटों का वेतनमान पर अनुसार निधारित होगा आवेदन 30 नवंबर 2023 तक online और 6 दिसमबर 2023 तक offline माध्यम से किया जा सकता है अधिक जानकारी के लिए आप इसकी official website aimsbilaspur.edu.an पर विजिट कर सकते हैं अब जानते हैं RVNL द्वारा जारी की गई वैकेंसी के बारे में RVNL यानि Rail Vikaas Nigam Limited यहां manager, deputy manager, assistant manager के कई पत पर online आवेदन किया जा सकता है जिसमें कुल 50 भरतिया जारी की गई है आवेदन करने के लिए अभरति की साक्षनिक योगेता बी या बीचिक होनी चाहिए आईउ सीमा की अगर बात करें तो अधिक तम 35 वा 40 वर्स तक की अभरति आवेदन कर सकते हैं चैन लिखित परिक्षा और साक्षतकार की अधार पर किया जाएगा जहां चैनी तेविटों का वेतर्मान पद अनुसार निधारित होगा आवेदन 5 दिसमबर 2023 तक किया जा सकता है अधिक जानकारी आप इसकी ऑफिचल वेफसाइट rvnl.org से भी प्राप्त कर सकते हैं अगली विग्यप्ती है स्टेट बैंक ओफ इंडिया से यहां junior associates, customer support and sales के पदों की भर्तियों के लिए online आवेदन आमंत्रित की गई है जिसमें कुल रिक्त पदों की संख्या 8283 है आवेदन के लिए अभर्ति की साक्षनिक योगता बैशलर्स डिग्री होनी चाहिए वहीं आयू सीमा कम से कम 20 वर्स वह अधिक तम 28 वर्स तैक की गई है चैन, प्री और मेंस परिक्षा पर आधारित होगा जिसमें चैनित होने वाले अभर्तियों का वेतन मान 17,900 से 47,920 रुपे निधारित होगा आवेदक 7 दिसंबर 2023 तक आवेदन कर सकते हैं ज्यादा जानकारी के लिए आप इसकी ओफिसल वेवसाइट sbi.co.an पर विजिट कर सकते हैं अगली विग्यप्ति की बात करते हैं जो ओडिसा माइनिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेट द्वारा चारी की गई है यहां नन एक्जेक्यूटिव के कईपर जैसे जूनियर इंजीनियर, जूनियर नर्स, जूनियर फार्मसिस्ट, एलेक्ट्रीसिन की भर्तियों के लिए ओनलाइन आवेदन आमंत्रित की गई है जिसमें कुल पदों की संख्या एक सो है आवेदन कले आवेदक किस साक्षनिक योगेता 10th ITI डिप्लोमा पर अनुसार होनी चाहिए आईउसी मा नियुंतम 18 वर्स और एक्टम 38 वर्स तैकी गई है चैन CBT पर आधारित होगा जहां चैनी तर्भीरतों का वेतनमान पे लेवल 5,8,9 पद अनुसार निधारित होगा आवेदन 8 दिसमबर 2023 तक कर सकते हैं अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इसकी ओफिसल वेवसाइट omcltd.an पर विजिट कर सकते हैं अब अगली विग्यप्ति की बात करते हैं जो बिहार कर्मचारी चैन आयोग द्वारा जारी की गई है यहां निम्ण वर्गिय लिपिक, फाइलेरिया निरिक्षक, राजस्व कर्मचारी, पंचायत सचीव एवं अन्य पदों की भरतियों के लिए ओनलाइन आवेदन आमंत्रित किया गया है जिसमें कुल 12199 भरतिया निकाली गई है इसमें आवेदन के लिए आवेदर किस साक्षने क्यों गयता, इंटर्मीडियेट या समकक्ष होनी चाहिए आयू सीमा की बात करे, 18-37 वर्ष तक की अवर्गिय आवेदन कर सकते है चैन, प्री और मेंस परिक्षा पर आधारित होगा, जहां चैनीत होने वाले अर्भिटों का वेतनमान पद अनुसार निधारित किया जाएगा आवेदन 11 दिसंबर 2023 तक किया जा सकता है अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिसल वेवसाइट bsc.bihar.an पर विजिट कर सकते हैं अब जानते हैं, आर आर सी, North Central Railway द्वारा जारी की गई वैकेंसी के बारे में यहाँ अपरेंटिस के लिए ओनलाइन आवेदन आमंतृत किया गया है, जिसमें कूल 1697 भरतिया निकाली गई है आवेदन करने के लिए साक्षनी क्यों गयता कि अगर बात करें तो दसवी के साथ संबंधित ट्रेड में ITI के अभिरति आवेदन कर सकते हैं आयू सीमा नियुंतम 15 वर्स वह अधिकतम 24 वर्स तैकी गई है, अभिरतियों का चैन मेरिट लिस्ट के आधार पर किया जाएगा, जिसमें चैनीत होने वाले अभिटर का वेदन मान, अपरेंटिस के नियमा नुसार निधारित होगा, यहाँ 14 दिसंबर 2023 तक आवेदन किया आप्रेटर कम टेक्नीशियन और अटेंडेंट कम टेक्नीशियन के परदों की भर्तियों के लिए ओनलाइन आवेदन आमंत्रत किया गया है, जिसमें कुल 110 भर्तिया निकाली गई है, आवेदन करने के लिए साक्षनिक योगयत की बात करें, तो दसवी के साथ आईटी आई के अभियर्ति आवेदन कर सकते हैं, आईउ सीमा नियुनतम 18 वर्स वा अधिकतम 28 वर्स तैकी गई है, अभियर्तियों का चैन CBT पर आधारित होगा, जहां चैनित होने वाले अभियर्तियों का वेतन मान, आप्रेटर कम टेक्नीशियन के लिए 26,600 से 38,920 रुपे और अटे जानकारी लेने के लिए आप इसकी ऑफिसल वेवसाइट, सेल.co.an पर विजिट कर सकते हैं, आज की आखरी विग्यपति है, दिल्ली अधिनस्थ सेव चैन बोर्ट से, यहां नन टीचिंग के कई पज्या से, जेल वोर्डर, मैनेजर, असिस्टन सेलेक्शन ऑफिसर, लाप आरवी, BSC, MSC के अभियरती योगता अनुसार पत पर आवेदन कर सकते हैं, वहीं आयू, सीमा और वेतन मान पत अनुसार अलग-अलग निधारित है, आवेदन 20 दिसंबर 2023 तक किया जा सकता है, अधिक जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिसल वेवसाइट, dssb.delhi.gov.an पर व रोजगार समचार, साथी कोई विचार आप हमाई साजा करना चाहते हैं, तो आप हमारे YouTube चानल DT जारकन को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और उसके कॉमेंट सेक्षन में जाकर आप अपने विचारों को लिख सकते हैं, वैकेंसे जोड़ी अधिक जानकारी के लिए प्रकाश